हेलो गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। यहां आपको देखने को मिलेगी सुबह से शाम तक की ताज़ा खबरें ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट के रूप में। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज के पहले मुख्य समाचार। चीन बॉर्डर पर तैनात ITBP की 7 नई बटालियन बनेगी, 9400 नए पद और एक सेक्टर हेडक्वार्टर की भी मंजूरी, केंद्रीय कैबिनेट का फैसला। तो दोस्तों केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत चीन सीमा की सुरक्षा करने वाली भारत तिब्बत सीमा पुलिस की 7 नई बटालियन और एक रीजनल हेडक्वार्टर के गठन को मंजूरी दे दी है। इसके साथ ही दोस्तों 9400 नए पद भी बनाए जाएंगे और नई बटालियन के लिए एक अतिरिक्त सेक्टर हेडक्वार्टर भी बनाया जाएगा। तो दोस्तों बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट की बैठक हुई और यह फैसला लिया गया। वहीं दोस्तों मीटिंग की जानकारी देते हुए यह सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई सुरक्षा मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति की बैठक में इसकी मंजूरी दी गई है। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि इसके अलावा ITBP के 47 नए बॉर्डर आउटपोस्ट और 12 स्ट्रेटेजिक कैंप स्थापित करने का प्रस्ताव को सरकार ने जनवरी 2020 में अनुमति प्रदान कर दी थी। और दोस्तों इनका काम तेजी से चल रहा है और इनके लिए जो अतिरिक्त बल की आवश्यकता होगी उसके लिए 7 नई बटालियन बनाने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी गई है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। सचिन पायलट बोले, राजस्थान पर जल्द फैसला होना चाहिए। विधायक दल की बैठक में शामिल न होने वाले नेताओं पर कार्रवाई में देरी पर उठाए सवाल। तो दोस्तों राजस्थान में इस साल के आखिरी में विधानसभा चुनाव होने हैं, लेकिन दोस्तों इससे पहले ही सीएम अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच एक बार फिर गहमा गहमी तेज हो गई है। तो दोस्तों पायलट ने पिछले साल विधायक दल की बैठक में शामिल न होने वाले गहलोत के खेमे के नेताओं पर कार्रवाई की मांग की है। और दोस्तों पायलट ने बुधवार को कहा है कि पिछले साल जयपुर में पार्टी विधायक दल की बैठक में नहीं होने दी गई थी। तो दोस्तों इसके लिए जिम्मेदार नेताओं के खिलाफ कार्रवाई में अत्यधिक देरी हो रही है और राजस्थान में हर 5 साल में सरकार बदलने की परंपरा बदलनी है तो राजस्थान में कांग्रेस से जुड़े मामलों पर जल्द फैसला करना होगा। साथ ही दोस्तों उन्होंने कहा है कि व्यक्ति बड़ा हो या छोटा, पार्टी के नियम सभी के लिए समान है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। पाकिस्तान में आज से पेट्रोल रिकॉर्ड 272 रुपए लीटर। पिछले एक महीने में पेट्रोल 58 रुपए तो डीजल 53 रुपए महंगा। वजह है IMF की एक शर्त। तो दोस्तों पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल की कीमत रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई है और दोस्तों सरकार ने गुरुवार से पेट्रोल में 22 तो डीजल में 17 रुपए की बढ़ोतरी की है। वही दोस्तों आज से 1 लीटर पेट्रोल अब 272 रुपए का तो 1 लीटर डीजल 280 रुपए का हो गया है। और दोस्तों इस तरह पिछले एक महीने में पेट्रोल 58 रुपए और डीजल 53 रुपए महंगा हो चुका है। वही दोस्तों 16 जनवरी को पेट्रोल की कीमत 214.80 रुपए थी तो डीजल की कीमत 227.80 रुपए थी। वही दोस्तों पाकिस्तान के फाइनेंस डिवीजन ने पेट्रोल डीजल की कीमतों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी की वजह पाकिस्तानी करेंसी में आई गिरावट को बताया है। और दोस्तों जियो न्यूज़ के मुताबिक इस समय पाकिस्तान में विदेशी मुद्रा का भारी संकट है और इससे आयात और निर्यात पर भी असर पड़ रहा है और महंगाई बढ़ रही है। वही दोस्तों IMF कर्ज नहीं दे रहा और IMF ने कर्ज के लिए सख्त शर्तें रखी है। इनमें दोस्तों डीजल और पेट्रोल की कीमत में बढ़ोतरी भी शामिल है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। अडानी ग्रुप के 10 में से 9 स्टॉक में तेजी। इंडिगो को फाउंडर गंगवाल की पत्नी ने 4% हिस्सेदारी बेची, शेयर 4% लुढ़का, सेंसेक्स 300 अंक चढ़ा। तो दोस्तों शेयर बाजार में हफ्ते के चौथे कारोबारी दिन यानी दोस्तों गुरुवार को तेजी देखने को मिल रही है। वही दोस्तों सेंसेक्स करीब 300 अंकों की तेजी के साथ 61,580 के कारोबार कर रहा है। वही दोस्तों निफ्टी में भी करीब 90 अंकों की तेजी है और यह 18,100 के करीब कारोबार कर रहा है। तो दोस्तों सेंसेक्स के 30 शहरों में से 23 शहरों में तेजी और साथ में गिरावट है। वही दोस्तों बाजार की तेजी में IT, metal और रियल्टी स्टॉक सबसे आगे है। तो दोस्तों वही आपको बता दें कि इंडिगो एयरलाइंस के को फाउंडर राकेश गंगवाल की पत्नी शोभा गंगवाल ने एक ब्लॉक डील के जरिए इंटर ग्लोबल एविएशन लगभग 4% हिस्सेदारी 2,930 करोड़ में बेच दी है। और दोस्तों इस ब्लॉक डील के कारण आज इसके शेयर में 4% से ज्यादा की गिरावट है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। नोकिया ने भारत में लॉन्च किया 5G smartphone. 100% recycling aluminium से बने नोकिया X30 में मिलेगा 50 MP camera, कीमत 49,000। तो दोस्तों HMD global ने भारत में अपना नया 5G smartphone X Nokia 30 launch कर दिया है। तो दोस्तों हैंडसेट को सितंबर में ग्लोबल लेवल पर पेश किया गया था। वही दोस्तों कंपनी का कहना था कि फोन का फ्रेम 100% रिसाइकलिंग एल्यूमिनियम और बैक कवर 65% रिसाइकलिंग प्लास्टिक से बना है। वही दोस्तों नोकिया X30 के 8GB RAM plus 256GB storage variant की कीमत 48,999 रुपए रखी गई है। तो दोस्तों स्मार्टफोन क्लाउडी ब्लू और आइस वाइट कलर ऑप्शन के साथ आता है और हैंडसेट की प्री बुकिंग कंपनी की ऑफिशियल साइट और अमेजॉन पर शुरू हो गई है। वही दोस्तों नोकिया X30 5G की सेल 20 फरवरी से शुरू होगी। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। इलाज के लिए बागेश्वर धाम की परिक्रमा, महिला की मौत, पति बोला पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के पास आने के बाद थोड़ी ठीक हुई, फिर तबीयत बिगड़ी। तो दोस्तों पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के पन्ना रोड स्थित बागेश्वर धाम में एक महिला की मौत हो गई है। तो दोस्तों किडनी की समस्या से पीड़ित यह महिला बुधवार को अपने पति के साथ अर्जी लगाने पहुंची थी और पंडाल में लाइन में खड़े खड़े वह अचानक गिर पड़ी और वही दम तोड़ दिया। तो दोस्तों 33 साल की यह महिला नीलो उर्फ नीलम अपने पति देवेंद्र सिंह के साथ उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद जिले के महाराजपुर से आई थी। तो दोस्तों पति देवेंद्र सिंह ने बताया है कि उसकी पत्नी लंबे समय से बीमार थी और इससे निजात पाने के लिए वह बागेश्वर धाम पहुंची थी।
और सुबह खाना खाया था। उसके बाद पंडाल में अर्जी के लिए लाइन में खड़ी हुई और इस दौरान बेहोश हो गई और परिजन ने उसका शव यूपी अपने गृह गांव ले गए हैं। वहीं दोस्तों देवेंद्र ने बताया कि एक हफ्ते से प्रतिदिन यहाँ परिक्रमा कर रहे थे और पत्नी अच्छे से खाना पीना कर रही थी और बुधवार को भी परिक्रमा लगाई थी और दरबार लगने वाला था कि मैं भी पत्नी के साथ पहुंचा था और सुबह तक तो तबीयत बिगड़ी थी और उसे दरबार में बिठाकर बाहर आया था। मैं परिक्रमा लगाकर भीतर गया तो देखा कि पत्नी की थोड़ी तबीयत नाजुक लग रही थी और ऐसा अक्सर हो जाया करता था, पहले भी ऐसी स्थिति कई बार बन चुकी है। तो दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि देवेंद्र सिंह ने बताया कि पत्नी को बागेश्वर धाम से थोड़ी सी राहत मिली थी और बीते 8 महीने से वह ठीक थी और आराम से खाना भी खाती थी और घूमती फिरती भी थी। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। भाजपा विधायक ने महिला पुलिस को धक्का मारा, ओडिशा में कर रहे थे कानून व्यवस्था का विरोध, इंस्पेक्टर बोली मुझे डकैत भी कहा। तो दोस्तों ओडिशा के भाजपा विधायक जयनारायण मिश्रा ने एक महिला पुलिसकर्मी को धक्का दे दिया है। तो दोस्तों जयनारायण बुधवार को संबलपुर में भाजपा के विरोध प्रदर्शन में शामिल हुए थे, जहां यह घटना हुई। तो दोस्तों इसका वीडियो भी वायरल हुआ है और हालांकि विधायक ने इस आरोप को खारिज कर दिया है और उल्टा धनुपाली थाना इंचार्ज अनिता प्रधान पर ही धक्का देने का आरोप लगा दिया। वहीं दोस्तों मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भाजपा कार्यकर्ता जिला कलेक्टर के कार्यालय के बाहर राज्य की बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर विरोध कर रहे थे और घटना के बाद दोनों पक्षों की तरफ से शिकायत दर्ज कराई गई है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। त्रिपुरा में 1 बजे तक 51.35% वोटिंग। साउथ त्रिपुरा में पोलिंग बूथ के बाहर झड़प, सीपीआई समर्थक घायल, 60 सीटों पर 259 प्रत्याशी मैदान में। तो दोस्तों 2023 के पहले चुनाव के तहत त्रिपुरा की 60 विधानसभा सीटों पर सुबह 7 बजे से वोटिंग जारी है और दोस्तों दोपहर 1 बजे तक 51.35% मतदान हो चुका है। और दोस्तों मतलब यह है कि 2018 में यहाँ 90% मतदान हुआ था और भाजपा ने सरकार बनाई थी। वहीं दोस्तों इस बार राज्य में कुल 3337 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं और सिंगल फेज में हो रहे चुनाव में राज्य की 28.13 लाख जनता 259 उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेगी। जबकि दोस्तों नतीजे 2 मार्च को घोषित होंगे और राज्य में चुनाव प्रचार मंगलवार शाम को खत्म हो गया था। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। राहुल बोले संसद में पीएम को लेकर गलत नहीं कहा, पहले अडानी के साथ मोदी की तस्वीर दिखाकर पूछा था ये रिश्ता क्या कहलाता है। तो दोस्तों कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और सांसद राहुल गांधी ने पीएम नरेंद्र मोदी पर आपत्तिजनक टिप्पणी से जुड़े नोटिस पर अपना जवाब लोकसभा सचिवालय को सौंप दिया है और उन्हें जवाब देने के लिए 15 फरवरी तक का वक्त दिया गया था। वहीं दोस्तों जवाब में राहुल ने अपने बयान को सही ठहराया है और इसके लिए अलग अलग कानूनों का हवाला दिया है। तो दोस्तों राहुल ने 7 फरवरी को राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान हिंडनबर्ग अडानी के मुद्दों पर मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी की थी और बाद में इन्हें स्पीकर ने उनके भाषण से हटा दिया था।
तो दोस्तों इसे लेकर भाजपा सांसद केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी और भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने विशेषाधिकार का नोटिस जारी किया था और इसके बाद लोकसभा सचिवालय ने उन्हें 10 फरवरी को नोटिस जारी किया था। तो दोस्तों आपको बता दें कि राहुल ने कहा कि अडानी और मोदी जी के रिश्ते के बारे में बता देता हूं, यह रिश्ता कई साल पहले शुरू होता है जब मोदी जी गुजरात के मुख्यमंत्री थे और मोदी जी और अडानी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहे। तो दोस्तों यह थे हमारे आज के मुख्य समाचार। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्यूज क्वेश्चन की। तो दोस्तों आज का माइंड क्यूज क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत में सबसे लंबा रेलवे जोन कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं भारत में सबसे लंबा रेलवे जोन कौन सा है तो फटाफट से हमारे सवाल का जवाब दे, कमेंट्स करें और जल्दी से जीत लीजिए एक शानदार सरप्राइज गिफ्ट आइटम। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।